दिखा दिया कि नहीं, jharkhand का डेवलपमेंट अगर कोई व्यक्ति कर सकता है तो वो रघुवर दास जी और अर्जुन मुंडा जी हैं।
कर सकते
जी बिल्कुल, ये तीनों मेरे आदर्श है क्योंकि मैंने तीनों से बहुत सीखा है।
जी।
से हमें एक जनप्रतिनिधि होने के नाते किस तरह का हमारा व्यवहार होना चाहिए, कैसे हमें काम करना चाहिए, किस तरह के काम से लोगों लोगों को अपनी समस्याओं के छोटी छोटी समस्याओं से उनको निदान मिलेगा, तो बहुत सारी चीज़ें उनसे सीखने के लिए हमें
नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे jharkhand में पंचायत चुनाव की सरगर्मी जैसी समाप्त हुई, निर्वाचन आयोग नगर निकाय, नगर परिषद, नगर पंचायत चुनाव को लेकर एक्टिव हो चुके हैं। उनका कहना है कि jharkhand के चौदह जिले ऐसे हैं जहां पे नगर निकाय का चुनाव होना है, जिनका कार्यकाल दो हज़ार बीस में समाप्त हो चुका है। इसके अलावा कई ऐसे ज़िले हैं जिनका कार्यकाल दो हज़ार तेईस में समाप्त होगा। बहरहाल अभी हम आए हुए हैं ranchi jila और ranchi jila में WardNo18 और यहाँ के जो वर्तमान parshad हैं Roshni Khalkho जी हैं। तो इनसे जानते हैं कि जनता ने जब इनको पाँच वर्षों के लिए वक्त दिया, हालांकि इनका आ, जो कार्यकाल है लगातार जब से नगर निगम परिषद का गठन हुआ तब से बरकरार है। इस बीच में आपके पति भी हाँ, parshad रहे हैं और दो बार से आप
एक बार parshad रह चुके हैं। फर्स्ट का फर्स्ट कार्यकाल हस्बैंड का रहा, दूसरा कार्यकाल मेरा रहा, तीसरा कार्यकाल हम निर्विरोधी आए थे।
जी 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 निर्विरोध आते हैं।
जी
तो अब इनसे जानते हैं कि जब से नगर निगम पंचायत का गठन हुआ तब से लगातार बरकरार हैं, चाहे ये हो या इनके पति हो। और इस बार जो तीसरे बार जब चुनाव हुआ था तो ये निर्विरोध चुने गए थे। तो अब इनसे जानते हैं कि आपके कार्यकाल में क्या कुछ डेवलपमेंट एंड विकास का काम हुआ, कितने लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना, शौचालय, राशन कार्ड, पेंशन, सड़क, नली गली सहित कोरोना काल में कैसे लोगों को मदद किए, आगे की क्या रणनीति है और कुछ पॉलिटिकल सवाल जवाब किए जाएंगे। पहले तो आपको Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
धन्यवाद। Web Samachar को मैं अपनी तरफ से नमस्कार करती हूँ और सारे दर्शकों को भी नमस्कार करती हूँ।
जी अच्छा, ये बताइए कि जब से नगर परिषद का गठन हुआ तब से आप लगातार हैं, ठीक है, इस वार्ड के डेवलपमेंट के लिए आपने कई बेहतर काम किए हैं। ये बताइए कि क्या कुछ डेवलपमेंट काम हुआ अब तक?
बहुत सारे डेवलपमेंट का काम हुए हैं। चूँकि नगर निगम का जब फर्स्ट बार चुनाव हुआ तो लोगों को पता नहीं था कि पहले parshad क्या चीज़ है।
हम्म
लोगों को ये बताना पड़ा कि parshad एक ऐसा माध्यम है जिससे आप अपने दिनचर्या के कोई भी समस्या, जो छोटी-छोटी समस्याएं होती है, सफाई से लेकर पानी, बिजली, टोटल समस्या, होल्डिंग हो गया, सारी समस्याओं का समाधान का एक रास्ता है नगर निगम।
हम्म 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 हम्म
और उस नगर निगम एक प्रतिनिधि जाता है चुन के, जिसे parshad कहा जाता है।
हम्म जी
तो लोगों को पहले अवेयर करना पड़ा, हमें सिखलाना पड़ा, बताना पड़ा और लोगों ने, लोगों का बहुत कोऑपरेशन मिला।
हम्म
लोग बहुत जल्दी हम लोगों के साथ घुल मिल गए और बहुत आसानी से हम लोगों ने रास्ता तय किया।
हम्म हम्म अच्छा, ये बताइए कि इस दौरान आ, क्या कुछ डेवलपमेंट विकास काम हुआ, कितने लोगों को अब तक जब से आप हैं तब तक कितने लोगों को करीब करीब हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहेंगे, लेकिन करीब करीब कितने लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना, शौचालय, राशन कार्ड और पेंशन आपने बनवाया?
जी जी देखिए, उसकी गिनती अभी करना संभव नहीं है, चूँकि तीन कार्यकाल हमारा हम लोगों का हो गया और तीन कार्यकाल में लगातार 2008 से लेकर अभी तक का जो कार्यकाल है 2022 तक का लगातार जो चल रहा है, उसमें हम लोगों ने कम से कम 12 से 1400 आवास हमने बांटे हैं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
यहाँ पर सिर्फ आपको खपरेल मकान दिखाई देते जब आप पहले कार्यकाल में अगर 2008 में आते तो, लेकिन पहले कार्यकाल में हमारे हस्बैंड सुजीत उरांव इसमें इस वार्ड में पार्षद बन के आए और उन्होंने आवास का काम को ज़्यादा प्रमुखता दिया और उन, उनके उनका ही दिखाया हुआ था कि सबसे पहले हम लोगों को किसी को छत देना है, तो बहुत अच्छा था।
हम्म। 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 हम्म।
उस समय बीएसयूपी योजना चल रही थी, तो बीएसयूपी योजना के तहत यहाँ काम हुआ।
हम्म।
उसके बाद प्रधानमंत्री आवास योजना आया, उसमें भी हम लोगों ने 900 आवास बांटे अपने वार्ड में और लगातार अभी भी हम लोग फॉर्म भर ही रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सबसे ज़्यादा काम हम लोग आवास, शौचालय, सड़क और नालियों में किया।
हम्म। हम्म।
उससे भी ज़्यादा हम लोगों ने पेंशन में किया। जितने भी आ, मतलब ये नहीं कहूँगी कि हंड्रेड परसेंट, लेकिन कम से कम एटी परसेंट लोगों को हमने बिल्कुल पेंशन देने का हम लोगों ने काम किया।
हम्म। एटी परसेंट लोगों का।
और अभी भी बहुत सारे लोगों का फॉर्म हम लोगों ने सी ऑफिस में अभी तक जमा किया हुआ है।
हम्म। जी।
आप अगर देखें तो अगर हम लोग विकास के, के हिसाब से देखें तो यहाँ पर मसना सम एक है हम लोगों का सार्वजनिक मसना, उसका भी वो नगर निगम से की बाहर की चीज़ें हैं, लेकिन कल्याण विभाग से उसका भी फंड मंगा के हम लोगों ने उसका सौंदर्यीकरण किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा कार्यालय जहाँ बना हुआ है वहाँ पहले कूड़ा का ढेर हुआ करता था, उसे हम लोगों ने पार्क डेवलप किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस तरह और छोटे-छोटे हम लोगों ने सामुदायिक भवन छः सात बनाए, तो डेवलपमेंट तो काफ़ी हुआ है।
हम्म। डेवलपमेंट काफ़ी हुआ।
जी।
अच्छा बताइए कि अगर डेवलपमेंट हुआ है तो आपके रीजन में या आपके कार्यकाल में जितने टर्म से हैं आप, कोई ऐतिहासिक काम बताइए कि जब से jharkhand अलग हुआ या यूँ कहें कि जब से देश आज़ाद हुआ, जो डेवलपमेंट होना चाहिए था वो आपने किया और आपका नाम लोग युगों युगों तक याद करें, कोई ऐसा आपके नज़र में?
देखिए, सबसे पहले तो यही बहुत बड़ी उपलब्धि थी कि इतने सारे लोगों का घर नहीं था।
घर जी हाँ।
बिल्कुल, लोगों के लिए दिनचर्या में अगर सबसे ज़्यादा अगर किसी गृहिणी को देखें या किसी नॉर्मल फैमिली को देखें तो उसके लिए घर बहुत महत्वपूर्ण रहता है।
जी जी।
प्रधानमंत्री जी के योगदान से, उनके सपने से और उनके सपनों के माध्यम से आज लोगों को छत मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
ये एक ऐतिहासिक कार्य है हम लोगों का कि पूरे करम टोली, नगरा टोली क्षेत्र में अगर आप देखें तो मुझे नहीं लगता है कि एक दो छोड़ के जहाँ विवाद है उन घरों को छोड़ के बाकी कहीं आपको कच्चे मकान दिखाई देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
कम 80-90 परसेंट घर हमने जो कच्चे थे उसे पक्का कराने का हम लोगों ने संकल्प लिया था, जिसे हम लोगों ने साकार भी किया है।
हम्म। जी।
आज हमारे वार्ड में आपको कच्चे मकान ना के बराबर ही नज़र आएंगे।
जी।
तो ये एक ऐतिहासिक काम था। दूसरा ऐतिहासिक कार्य काम था हम लोगों का जो हम लोग मसना का डेवलपमेंट हम लोगों ने जो किया, हम लोग कभी सोचे नहीं थे कि नगर निगम से बाहर हट के भी कोई काम हम लोग कर पाएंगे या कहीं से हो पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन दो हज़ार अट्ठारह में और हम लोगों ने लगा और समाज कल्याण से फंड मंगा कर हम लोगों ने मसना का सौंदर्यीकरण किया।
हम्म।
आज मसना देखिए अपने मतलब जो पहले का रूप था उससे बहुत बेहतर हो गया है।
हम्म।
क्योंकि अंत समय जब आएगा तो सारे लोगों को वहीं जाना है, तो उसका डेवलपमेंट ज़्यादा ज़रूरी था।
जी जी, बहुत ज़रूरी है।
तो आज उसका सौंदर्यीकरण करके हमें गर्व की गर्व की अनुभूति होती है।
और मतलब लोग ऐतिहासिक में याद करेंगे कि ये parshad हैं, इनके द्वारा ये काम हुआ।
बिल्कुल। जी।
अच्छा, ये बताइए, कोरोना काल में आपने कैसे लोगों को मदद किया?
देखिए, अलग अलग तरीके से। कोरोना काल एक ऐसा वक्त था जब दिखाई नहीं दे रहा था कि कौन सा राह हमें कहाँ लेके जाएगा। कोरोना काल जब आया तो हम लोग सब आ, सोचने पे मजबूर हो गए कि क्या परिस्थिति आई हुई है कि हम लोग पड़ोसियों से भी बात नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
वैसी स्थिति में हम लोग हमने एक मुहिम छेड़ी कि सबसे पहले तो हम अपने स्कूटी पर ही सैनिटाइज करवाते थे पूरे वार्ड में।
हम्म। हम्म।
जब लोग घर के अंदर आराम से रहते थे उस वक्त मैंने जिम्मा उठाया कि नहीं स्कूटी से घूमूंगी और पर पूरा मोहल्ले में सैनिटाइज करवाऊंगी।
हम्म।
उस समय स्कूटी दीदी के नाम से मुझे प्रचलित भी किया गया।
जी जी जी।
उसके बाद अपने वार्ड कार्यालय में ही हम लोग लगातार तीन महीने सुबह में भोजन हम लोग खिलाते थे, लगभग तीन सौ चार सौ लोगों को भोजन हम लोग कराते थे और वो भोजन मैं अपने हाथ से बनाती थी।
हम्म। जी।
उसके उसके अलावा जब शाम का टाइम होता था सेकेंड हाफ में तो हम सूखा अनाज हम लोग बांटने के लिए जगह जगह निकलते थे और सूखा अनाज हम लोगों ने काफ़ी बांटा।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा जो प्रवासी मज़दूर ranchi लौट रहे थे उन लोगों को सामलों के पास हम लोग एक कैंप लगाए थे और वहाँ पर अलग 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 चीज़ें जो उनकी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो हम लोग वहाँ वितरण करते थे, उन लोगों को देते थे ताकि उनको घर पहुँचने में सहूलियत हो सके।
हम्म।
कुछ गाड़ियों के का इंतज़ाम करते थे ताकि उन लोगों को वहाँ से हम लोग उनके घर तक पहुंचा सके, उनके जगह जहां पर उनका निश्चित स्थान है वहां तक हम लोग पहुंचा सके।
हम्म। हम्म।
उसके लिए प्रयास हम लोग करते रहते थे। और साथ ही हम लोग जब सेकेंड कोरोना काल आया उस वक्त सबसे ज़्यादा स्थिति ख़राब थी, चूँकि लोग जिस तरह से इस दुनिया से जा रहे थे या फिर उस समय इतना भयावह स्थिति हो गया था, लोग इतने डरे हुए थे कि एक दूसरे से बात करना भी मुश्किल हो रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस वक्त हम लोगों ने एम्बुलेंस और बाकी एक सेवा कार्य हम लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जिसके माध्यम से लोगों को प्लाज्मा डोनेट कराना, ब्लड डोनेट कराना और ख़ुद भी हम लोग डोनेट किया।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे हम लोग कैंप भी किए और इस तरह के अलग अलग दवाइयाँ पहुँचाना, जो लोग बहुत बूढ़े थे जिनके घर में कोई नहीं था उनके घर में हम लोग दवाइयाँ पहुँचाए, इस तरह का हम लोग कार्य किए।
हम्म। हम्म। काम किया। जी बताइए कि इस वार्ड के डेवलपमेंट को लेकर के कई समस्याओं का भी सामना करना पड़ा होगा, तो आपके नज़र में सबसे महत्वपूर्ण समस्या क्या था कि मैं तो चाहता हूं कि इस वार्ड का डेवलपमेंट हो, विकास हो, लेकिन लोग की वजह से डिस्टर्बेंस हुआ और अंततः उसको आपने सॉल्व कर लिया?
देखिए सबसे ज़्यादा हम लोगों को डिफ़िकल्ट आता था कि कहीं पर मान लीजिए सड़क बनानी है हम लोगों को, तो यहाँ पर अधिकतर आपको रैयती ज़मीन मिलेगी।
हम्म।
अब रैयती ज़मीन में सबसे बड़ा समस्या ये हो जाता है कि रैयती बोलेगा भाई हमको जब तक मुआवजा नहीं मिलेगा हम रोड बनाने नहीं देंगे।
हम्म
लेकिन बहुत सारे लोगों का सहयोग भी मिला, लोगों ने समझा इस बात को हम लोगों के समझाने पर कि नहीं, अगर हम हम अगर आज हम रोड नहीं देंगे तो हमें आगे भी रोड नहीं मिलेगा।
हम्म
तो उसमें लोगों ने सहयोग किया और वो समझाने से वो सॉल्व हुआ।
हम्म हम्म
उसके अलावा हम लोगों ने मिसिंग पाइपलाइन के लिए आ, मैं 2018 से लगभग प्रयास कर रही हूँ, लेकिन आज भी वो उस पर मैं विफल ही हूँ समझिए।
हम्म
अब अब वो धरातल पर उतरने, उसका सर्वे वगैरह हो गया है। अब मुझे लग रहा है कि वो समस्या भी एक दो महीने में ख़त्म हो जाएगी।
हम्म। एक दो महीने में खत्म हो, मतलब आपके जो कार्यकाल है इसमें वो समस्या का समाप्त।
जी मिस हाँ, इसमें मिसिंग पाइपलाइन का काम जो इतने साल से पेंडिंग था, चूँकि नए नए मोहल्ला बसते जा रहे हैं और पाइपलाइन तो हम लोगों को बिछानी ही है, और जो भी एजेंसी आ रही है वो अपना पूरा संसाधन लेके आ नहीं रही है, तो जब तक संसाधन पूरा लेके नहीं आएगी तो लोगों को परेशानी का घर ही होगा।
हम्म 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 हम्म
इस कारण से भी वो पेंडिंग पेंडिंग चल रहा था, लेकिन कोई नहीं, तो जिस तरह का हम लोगों को इस अभी लग रहा है सिचुएशन, मुझे पक्का विश्वास है कि दो तीन महीने में मिसिंग पाइपलाइन का जैसे बरसात ख़त्म होती है और वो काम शुरू हो जाएगा।
वो आपका समस्या का शुरू हो जाएगा।
जी बिल्कुल।
अच्छा ये बताइए कि इस बार आगे की क्या रणनीति है? अगर आपको चौथे बार आपको जनता मौका देता है तो क्या सोचें इस वार्ड के डेवलपमेंट के लिए? आपका ड्रीम प्रोजेक्ट क्या होगा? केंद्र सरकार की और राज्य सरकार की जितनी भी योजना है वो तो कोई भी काम करेगा, लेकिन आप पे जनता क्यों भरोसा करे? आपके मन में कुछ होगा ना कि ये जो मैंने काम किया जनता ने सराहा, मैंने बेहतर काम किया और आगे मैं ऐसा काम करूँगा कि इस वार्ड को ऐतिहासिक आदर्श और डिजिटल वार्ड के रूप में सब लोग जाने।
जी बिल्कुल, उसके लिए हमने तैयारी भी शुरू कर दी है।
जी।
मैं आपको बता दूं, मेरे वार्ड में दो ग्रुप चलते हैं, दो बहुत महत्वपूर्ण ग्रुप, एक साफ सफाई नॉर्मल ग्रुप चलता है और एक वार्ड नंबर 19 फ्लैट ग्रुप चलता है।
हम्म हम्म
इन दोनों ग्रुपों में जितनी भी लोगों की समस्याएं होती है वो डेली आती है और मेरी टीम अलग-अलग तरीके से उसे निदान करने का प्रयास करती है।
हम्म हम्म
हम अपनी टीम को भेजते हैं, वहाँ खुद भी जाते हैं अगर कोई समस्या हो गई तो, और उसे मतलब ये हम लोग डिजिटलाइजेशन की ओर बढ़ रहे हैं, तो इस तरह का हम लोग एक प्लान किया है।
हम्म हम्म हम्म
साथ ही हम लोगों ने ठाना है इस बार कि हम लोग अपने वार्ड को एक ग्रीन वार्ड की तरह हम लोग डेवलप करेंगे।
हम्म
इसलिए आप देख रहे होंगे अभी जगह-जगह हम लोग पौधारोपण बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, चूँकि पक्कीकरण हो गई है सारी सड़कें, तो हमें जल के लिए बहुत समस्याएं हो रही है, और चूँकि ये वार्ड जो है कॉमर्शियल एरिया है, कॉमर्शियल एरिया होने की वजह से यहाँ पर बड़े-बड़े अपार्टमेंट्स और हॉस्टल वगैरह बन गए हैं, जिसमें संख्याएं, जनसंख्या इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि समस्याएं तो बढ़ेंगी ही।
हम्म जी। हम्म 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 हम्म।
तो उससे, उसके निदान के लिए है वाटर हार्वेस्टिंग और हम लोग ग्रीन सिटी बना जो ग्रीन वार्ड बनाने के लिए हम लोग जगह जगह पौधा लगा रहे हैं। जहाँ पर पक्का हो गया वहाँ पर पौधा लगाने की, के लिए दिक्कत हो रही है तो वहाँ हम लोग ड्राम रख के, आप अगर मेरे वार्ड में घूमिएगा तो बहुत जगह पाइएगा कि ड्राम बड़े बड़े रखे हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी, मैंने देखा है कई जगह, जब आपके पास मैं आ रहा था तो कई जगह साइड में देखा है कि ड्राम लगा हुआ है जो
हाँ जी। जी बिल्कुल, वो एक बहुत अच्छी पहल हम लोगों ने शुरू की है कि बड़े बड़े ड्राम लगाकर वहाँ हम लोग बड़े मतलब थोड़े बड़े पौधे लगा रहे हैं ताकि लोगों को बाहर से ही हरियाली दिखे।
हम्म। जी जी। हम्म।
क्या है कि जब राजधानी बनी और ये अनडेवलप हुआ, लोग जहाँ तहाँ घर बनाने लग गए और लोगों ने अपना आंगन तक नहीं छोड़ा, तो वैसी स्थिति में हम लोगों को ये कॉन्सेप्ट निकालना पड़ा ताकि लोगों को आने वाले दिनों में ऑक्सीजन के लिए जो हम लोग कोरोना काल में जो संघर्ष किया था वो संघर्ष हम लोग को दोबारा ना करना पड़े, उसके लिए हम लोग यथार्थ प्रयास कर रहे हैं अपनी पूरे टीम के साथ।
हम्म। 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 दोबारा नहीं करना पड़ेगा। जी। अच्छा, ये बताइए कि इस बार जो है आ, मेयर के लिए कई पार्षदों के पास मैं गया, कई लोगों से मैंने पूछा कि इस बार डिप्टी मेयर मेयर के लिए आप क्या सोच रहे हैं। कई लोगों से मैंने बातचीत किया, आपका नाम सामने आ रहा है कि इस बार मेयर के लिए फाइट करेंगे। हालांकि दो दो कैंडिडेट के रूप में नाम आ रहा है, तो आप बताइए कि, कि आप इस बार मेयर के लिए फाइट कर रहे हैं। हालांकि पार्टी लेवल पे भी हमारी बातचीत हुई है, हालांकि सूत्रों के हवाले से मैं कहूँ तो आपका भी नाम आ रहा है इसमें, क्या कहते हैं इसके बारे में?
देखिए, ये बहुत बड़ा डिसीजन है।
हम्म,
अभी तो वार्ड लेवल पर मैं जितना काम कर पा रही हूँ उतना मैं कर रही हूँ।
हम्म,
अगर पार्टी ने चाहा और उनको लगेगा कि हाँ इसमें क्या है वो कि कर सकती है, तो ये अगर पार्टी निर्धारित करेगी और लोगों का प्यार होगा तो ज़रूर, क्यों नहीं।
हम्म, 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 जी जी ज़रूर करेंगे। दो नाम आ रहा है, सुजाता कच्छप और Raushni Khalkho जी का नाम आ रहा है।
जी, वो लोगों का प्यार है, अब जिन्हें प्यार दे या फिर पार्टी जिन्हें सपोर्ट करे उस हिसाब से चुनाव होंगे।
जी। हम्म। कई पार्षदों से मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन कई पार्षदों के द्वारा भी मतलब आपके नाम पे सहमति बन रहा है।
जी।
अच्छा, ये बताइए कि कुछ पॉलिटिकल मैं सवाल करता हूँ कि jharkhand के पूर्व राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, एनडीए का उम्मीदवार बने हैं राष्ट्रपति के लिए, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत गर्व।
जी।
आप अगर यहाँ देखें तो बहुत करीब रही हैं दीदी हैं और दीदी के करीब बहुत मैं रही हूँ और उनका आशीर्वाद हमेशा हमें मिला है।
जी। हम्म हम्म
आ, आ, बहुत सारे कार्यक्रमों में या ऐसे भी उनसे मुलाकात होते रहती थी, बहुत सरल स्वभाव की हैं।
हम्म
एक आदिवासी महिला इतने बड़े पोस्ट पर जाएंगी ये कभी विश्वास नहीं था, लेकिन ये भाई नरेंद्र मोदी जी का आशीर्वाद है, उनका प्यार है और उनका ही कहूँ तो दया दृष्टि है हम हम आदिवासियों के ऊपर में कि एक आदिवासी महिला को अपने पद से भी ऊपर पद अगर कोई दे सकता था तो वो नरेंद्र भाई मोदी है ही हो सकते हैं और कोई नहीं हो सकता है।
हम्म जी। हम्म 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 दिन नहीं और कोई नहीं हो सकता है।
जी।
हालांकि कई लोगों को देख रहे हैं कांग्रेस वाले सब लोगों का विरोध वगैरह कर रहे हैं, jharkhand के ही हैं यशवंत सिन्हा है जिनको यूपी ने अपना उम्मीदवार बनाया है। अच्छा, अग्निपथ योजना को लेकर क्या सोचते हैं?
देखिए, अग्निपथ योजना बहुत महत्वपूर्ण योजना है। लोगों को अलग अलग दृष्टिकोण से उसको नहीं सोचना चाहिए, उसे इस दृष्टिकोण से सोचना चाहिए कि 18 से 20 साल या 20 साल से 25 साल की एज में कोई बच्चे कितना कमा सकते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर ये अग्निपथ योजना आई हुई है तो इसमें जो उनको पेंशन है या फिर उनका जो पेमेंट है वो मिला के लगभग 30 लाख तक जाता है।
हम्म। हम्म।
अगर पाँच साल का ड्यूटी भी वो करते हैं और उसके बाद उनका पेंशन मिला के इतने पैसे मिल जाते हैं, तो अगर वो सर्विस से हट जाने के बाद, ऐसा नहीं है वो सर्विस में रहते हुए भी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो आगे बढ़ेंगे, और अगर नहीं करते हैं तो भी उनको इतने पैसे मिल जाएंगे कि वो कहीं पर बिजनेस कर सकते हैं, अपने स्वरोजगार कर सकते हैं और नए बच्चों को वहाँ पर जाने का अवसर मिलेगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। स्वरोजगार कर सकते हैं, बिजनेस अवसर मिलेगा।
इससे क्या है ना, हमेशा नए नए लोग घुसते चले जाएंगे उसमें और उनको रोज़गार मिलता चला जाएगा।
जी।
तो इसको इस दृष्टिकोण से देखना चाहिए, ये नहीं देखना चाहिए कि हम परमानेंट क्यों नहीं हैं।
हम्म।
अगर आप परमानेंट नहीं है तो दूसरे लोगों को भी मौका मिल रहा है इससे, ये भी देखना चाहिए।
हम्म।
और आपको ऐसा नहीं है कि बीच रास्ते पे छोड़ दिया जा रहा है, आपको इस लायक बना दे रहे हैं कि हमारे वो बच्चे जो देश की सेवा किए पाँच साल या दस साल जो भी उन्होंने सेवा किया, उसका उसके उनके सहयोग का उन्हें इस काबिल बना दिया जा रहा है कि वो अपने जीव जीवन के लिए कुछ कर सकते हैं, अपने परिवार के लिए कुछ कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इस दृष्टिकोण से लोगों को सोचना चाहिए।
सोचना चाहिए। हालांकि जो विरोध कर रहे हैं उस पर उनको भी सोचना चाहिए कि भाई
बिल्कुल, विरोध करने वालों को ज़्यादा सोचना चाहिए। जब आप रोज़गार दे नहीं सकते हैं तो जब मिल रहा है तो उसके लिए आप विरोध प्रदर्शन या इतना जो ट्रेन को जलाना या इस तरह का स्थिति जो लोग कर रहे हैं, मैं बोलूँगी कि वो ठीक मानसिकता के लोग नहीं हैं।
हम्म। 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 जी।
आप सार्वजनिक चीज़ों को जला रहे हैं, अपना भी नुकसान कर रहे हैं, देश का भी नुकसान कर रहे हैं, और उसके बाद आप इन सारे नुकसान, जो भी नुकसान हुए हैं, इसकी भरपाई कौन करेगा?
हम्म।
आम जनता के टैक्स के पैसे से होगी।
हम्म।
और आम जनता के टैक्स के पैसे से या तो रोज़गार आ सकता है या फिर उनकी उन सारी चीज़ों को ठीक किया जा सकता है।
जी।
तो अगर सारी चीज़ें जब अच्छी तरह से चल रही हैं तो उसे बिगाड़ने का काम नहीं करना चाहना करना चाहिए।
हम्म। नहीं करना चाहिए।
ऐसा मैं लोगों से भी अनुरोध करूंगी और जो विरोध कर रहे हैं उनसे तो ज़्यादा आग्रह करूंगी कि आप संयम ढंग से और शांत मन से सोचिए कि जब कुछ नहीं हो रहा है वैसे में जो हो रहा है कम से कम उसे होने देना चाहिए।
जी। होने देना चाहिए। अच्छा ये बताइए कि जब से jharkhand राज्य का गठन हुआ तब से कई मुख्यमंत्री आए और गए, आपके नज़र में बेहतर कौन मुख्यमंत्री?
बिल्कुल। देखिए, कई मुख्यमंत्री आए, ये सच्चाई है।
हम्म।
मैं अपने जब से मैं राजनीतिक कार्य में आई हूँ या फिर उससे पहले भी हमारे बहुत सारे मुख्यमंत्री हुए, बाबूलाल मरांडी जी हुए, अर्जुन मुंडा जी हुए, रघुवर जी हुए, सब मेरे आइडियल हैं।
हम्म।
मैं अगर देखूं तो बाबूलाल मरांडी जी बहुत शांत और बहुत शालीनता के साथ अपना कार्यकाल उन्होंने चलाया था। अर्जुन मुंडा को देखें तो डेवलपमेंट की ओर और सारे संगठनों को कैसे संयोग संजो के लेके चलना है, उन्होंने सिखलाया है हम लोगों को। वो भी हमारे आदर्श रहे हैं और उनके साथ बहुत बार मिल के बात करने का और काम करने का एक अच्छा अनुभव भी रहा है। और उन उन उन्होंने बतलाया है कि कैसे हम लोग ranchi को राजधानी बना सकते हैं या फिर कैसे महिलाओं को स्पेशली मैं बता दूं कि आज parshad आप जनप्रतिनिधि देख रहे होंगे महिलाएं या मुखिया में जनप्रतिनिधि देख रहे होंगे महिलाएं, वो अर्जुन मुंडा जी के ही कार्यकाल में आया था। तो इसके लिए तो पहले मैं, मैं अर्जुन मुंडा जी को धन्यवाद देना चाहती हूँ। साथ ही रघुवर जी के टाइम में आप देख रहे होंगे कि एकदम jharkhand की रूपरेखा ही बदल गई। अगर डेवलपमेंट की ओर अगर हम लोग देखें तो आ, उनके जैसा आ, मतलब दृढ़शाली मुख्यमंत्री मुझे नहीं लगता कि कोई हुआ जो जो डेवलपमेंट किया, मतलब अपने कोई भी डिसीजन को उन्होंने पटल पर उतारा।
जी, जो डेवलपमेंट को देगा।
उन्होंने कहा कि ये बनना चाहिए तो वो बना। और आदिवासियों के लिए भी उन्होंने तरह तरह की चीज़ें की। अर्जुन मुंडा जी ने जहाँ मसना और ये सरना का घेराबंदी उन्होंने शुरू किया था, उसे एकदम आगे तक ले जाने का काम रघुवर जी ने किया। और आप देख रहे होंगे पूरे jharkhand भर में बहुत सारे मसना का और सरना का घेराबंदी हुआ, साथ ही धुमकुरिया बनाए गए बहुत सारे, अखड़ा का डेवलपमेंट हुआ, अखड़ा को सही रूप दिया गया। आज अभी देख रहे होंगे करमटोली चौक पे जो तालाब सौंदर्यीकरण हुआ है, हमारे Ranchi Nagar nigam क्षेत्र में बहुत सारे तालाबों का डेवलपमेंट हुआ है। इस तरह के बहुत सारे कार्य कार्य उन्होंने किया। आज बहुत बड़े बड़े योजनाएं जो हम लोग कभी सोच नहीं सकते थे, खा दिया कि नहीं jharkhand का डेवलपमेंट अगर कोई व्यक्ति कर सकता है तो वो रघुवर दास जी और अर्जुन मुंडा जी हैं।
कर सकते हैं, मतलब आपके नज़र में बेस्ट अभी उनका और आदर्श भी मानते हैं
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, ये तीनों मेरे आदर्श है क्योंकि मैंने तीनों से बहुत सीखा है कि कैसे हमें एक जनप्रतिनिधि होने के नाते किस तरह का हमारा व्यवहार होना चाहिए, कैसे हमें काम करना चाहिए, किस तरह के काम से लोगों लोगों को अपनी समस्याओं के छोटी छोटी समस्याओं से उनको निदान मिलेगा।
जी।
तो बहुत सारी चीज़ें उनसे सीखने के लिए हमें मिला है।
मिला है। अच्छा, ये बताइए कि चुनाव को लेकर के जिस तरह से 2020 में जिनका कार्यकाल खत्म हुआ, जिनका कार्यकाल 2023 में चुनाव जो कार्यकाल खत्म होगा, राज्य सरकार निर्णय ले रही है कि इस बार दिसंबर में चुनाव करवाएंगे, तो क्या कहते हैं इसके बारे में कि जो कार्यकाल आप लोग का जो है अप्रैल में ख़त्म होगा 2023 में, इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, ये तो निर्वाचन आयोग का मूलतः मतलब अगर कहें तो उन्हीं का शक्ति है या फिर उन्हीं का पावर है कि वो कब करवाना चाहते हैं। एज अ पार्षद अगर मैं सोचूं तो मैं यही कहूँगी कि जितने भी पार्षद हैं या जितने भी मुखिया हैं, उनका जो कार्यकाल शुरू होता है, चुनाव की तैयारी तब से ही शुरू हो जाती है। मतलब ये नहीं है कि एग्ज़ाम अब आया तो हम एक दिन पहले पढ़ाई कर लेंगे तो जीत जाएंगे या फिर हम पास हो जाएंगे, ऐसी वाली स्थिति तो किसी की रहती नहीं है।
तो जीतने के बाद ही काम शुरू हो जाता है।
सर जी, वो पहला दिन से लोग जब जनप्रतिनिधि बनाया तो आपने अपना प्रदर्शन दिखाना शुरू किया कि हम ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, और निरंतर आप आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो इसलिए चुनाव अगर छः महीना पहले हो, छः महीना बाद हो, तो उसका मुझे नहीं लगता है कि किसी जनप्रतिनिधि पे कोई फ़र्क पड़ना चाहिए।
जी।
निर्वाचन आयोग जब चाहे तब चुनाव कराए, हम लोग सब तैयार हैं।
जी। अच्छा, अंतिम सवाल आपसे ये है कि जिस तरह से केंद्र सरकार के जो एमपी हैं या राज्य सरकार के एमएलए हैं या एमएलसी हैं, जितने टर्म वो बनते हैं उनको मानदेय या पेंशन का लाभ मिलता है, पार्षदों को क्यों नहीं मिलता है? इसके लिए आप क्या राज्य सरकार से केंद्र सरकार से मांग करते हैं?
देखिए, इसके लिए बहुत बार हम लोगों ने नगर परिषद की बैठक से हम लोगों ने प्रस्ताव भी भेजा है। चूँकि सच्चाई है, जनप्रतिनिधि वो भी है, जनप्रतिनिधि हम भी हैं, और जिस तरह के एरिया हमारे हैं उनके भी वही एरिया है। हमारे एरिया में भी उतने ही लोगों को सारी चीज़ों की के को लेके हम लोगों को भी परेशानी बढ़ती है कि अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग भत्ता होती है। अब विधायक लोगों को भत्ता होता है जिसके कारण वो सब सारे जगह बड़े घूम लेते हैं, सफ़र कर पाते हैं। हम लोगों को अगर नगर निगम में देखें तो सात हज़ार रुपये भत्ता मिलता है, जिसमें हमें अपना तेल भी मैनेज करना है। लोग अगर आ गए अतिथि तो वगैरह तो उन्हें भी हमें अतिथि सत्कार करना है, अपना ऑफिस मेंटेन करना है, अलग से हम लोगों को स्टाफ रखना है, वो भी काम करना है। तो समस्याएं उससे थोड़ी बढ़ जाती है। उन लोगों को अलग अलग तरह मेडिकल सुविधा उन लोगों को विशेष कर दिया गया है। हम मेडिकल की ओर ज़्यादा फोकस करेंगे इसलिए क्योंकि हमने मेडिकल के क्षेत्र में दो पार्षद अपने खोए हैं। अगर मैं कहूँ तो वो पैसे के अभाव में ही अपना इलाज ठीक तरीके से नहीं करा पाए, जिसके कारण उन्हें हमने खो दिया। तो हम लोगों ने कई बार प्रस्ताव भेजा कि अगर एक विधायक को मेडिकल सुविधा मिलती है तो एक जनप्रतिनिधि होने के कारण पार्षदों को भी मेडिकल सुविधा मिलनी चाहिए, क्योंकि हम लोग गली के छोटे छोटे जगहों से आते हैं, हमारे इतनी इनकम नहीं होती है कि हम अपना इलाज भी अच्छी तरह से करा सके। तो एक इंश्योरेंस के लिए हम लोगों ने प्रस्ताव भेजा था कि हाँ, एक हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए पार्षदों का, ताकि कम से कम पार्षदों को इलाज हो सके और इलाज के अभाव में कोई पार्षद हमें छोड़ के ना जाए।
होना चाहिए, छोड़ करना तो ये मतलब आप राज्य सरकार और केंद्र सरकार से आपकी मांग है।
जी बिल्कुल, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों से मैं अपील करती हूँ कि जितने भी जनप्रतिनिधि हैं वो छोटे छोटे स्तर से जीत के आते हैं।
हम्म। हम्म।
किसी की बहुत अच्छी स्थिति होती है, किसी की बहुत अच्छी स्थिति नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
जनता का प्यार ही उन्हें लेके आता है। अगर कुल मिला के मैं बोलूँ तो तो जनता का प्यार तो लेके आ जाता है, लेकिन जो पाँच साल का टर्म होता है उसे निभाने के लिए अनेकों समस्याएं आती हैं, अनेकों ऐसी स्थिति आती है जब फाइनेंशियली स्थिति खराब होती है।
जी जी।
और फाइनेंशियली स्थिति की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसी स्थिति में अगर सहयोग सरकार ना करे तो फिर पार्षद या मुखिया क्या करेगा?
तो आपने सुना कि जिस तरह से पार्षद हैं, वार्ड नंबर उन्नीस के हैं, Raushni Khalkho जी हैं, इनका क्या कुछ कहना है, राज्य सरकार से इन्होंने क्या कुछ डिमांड किया, केंद्र सरकार से इन्होंने क्या डिमांड किया, और इनका जो कार्यकाल रहा बहुत ही बेहतरीन रहा। जब से nagar nigam chunav का गठन हुआ है ranchi, तब से कई बेहतर काम किए हैं। और ख़ासकर अगर बात कहें तो प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने का काम किए। शौचालय के साथ साथ पेंशन और राशन कार्ड भी कहें तो जो भी ज़रूरतमंद हैं उनको लाभ दिलाने का काम किए। और आगे की बात कहें कि आगे ये अपने वार्ड को ऐतिहासिक आदर्श और डिजिटल बनाने के लिए क्या कुछ इन्होंने मैनिफेस्टो बना रखा है, तमाम बिंदुओं पे आपने सुना। और आगे ये भी है कि इस बार मेयर का जो चुनाव है, जैसा कि लोगों का प्यार है और पार्षदों का जैसा मैंने बातचीत किया है, लोगों का रुझान है, तो दो पार्षदों के जो दो पार्षद हैं, सुजाता कच्छप और Raushni Khalkho जी का नाम सबसे ऊपर आ रहा है। अब जनता और पार्टी तय तय करेगी कि किनको इस बार मेयर और उपाध्यक्ष डिप्टी मेयर के रूप में चुनने का काम करेंगे। बहरहाल आपको ये भी बता दें कि उपाध्यक्ष जो डिप्टी मेयर होंगे उनका भी चयन पार्षदों के द्वारा ही चयन किया जाएगा। हालांकि पिछले बार पार्टी के द्वारा तय हुआ था, लेकिन डिप्टी मेयर का पद इस बार पार्षदों के द्वारा चयन किया जाएगा और मेयर का पद जो है जनता के द्वारा तय किया जाएगा। लोगों का जो स्नेह है, प्रेम है और जो हम लोगों के बीच जा रहे हैं, जो फीडबैक हमारे पास मिल रहा है, ये दो नाम सामने आ रहे हैं। अब जनता निर्णय करेगी कि और पार्टी निर्णय करेगी कि इनको इस बार मौका दिया जाए। तो बहरहाल अब चलते हैं दूसरे पार्षद के पास, उनसे जानते हैं कि उनका क्या कुछ मैनिफेस्टो है। तमाम बिंदुओं पे मैं उनसे ही बात करूंगा। आपने Web Samachar में समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। धन्यवाद।
तो अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी दबाए ताकि हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया।